हेमा मालिनी और धर्मेंद्री की बेटी इशा देवल बन गई है मम्मी 20 अक्टूबर को मुंबई के हिंदुजा अस्पताल में इशा ने दिया एक बेबी गल को जन और 23 अक्टूबर यानि सोमवार को इशा देवल को अस्पताल से मिल गई छुट्टी और ऐसे में हम लाए है इशा देवल की बेबी गल की पहली जलक इशा देवल को सोमवार को तकरीबन 12 बजे अस्पताल से डिश्चार्ज किया गया और इशा को अस्पताल लेने पहुचे थे उनके पती भरत तक्तानी साथ में हमें भरत के माता पिता भी वहाँ नजर आए इशा के डिश्चार्ज के वक्त उनके मा बनने की खुशी उनके चहरे पर साब देखी जा सकती थी पापा भरत भी खुशी से फूले नहीं समा रहे थे वैसे अस्पताल से डिश्चार्ज के वक्त इशा ने हमसे बात नहीं की लेकिन हमें ये बात पता चली है कि ईशा और भरत ने अपनी बच्ची का नाम डिसाइड कर लिया है जिसे वो फिलाल तो रिवील नहीं करना चाहते हैं लेकिन सुना है कि दोनों एक प्रॉपर फंक्चन में ही अपनी बच्ची का नाम जाहिर करेंगे अब जाते जाते आप सभी को ये भी याद दिला दे कि ईशा और भरत की शादी पांस साल पहले यानि कि 2012 में हुई थी रवी जैन, ABP News, मुंबाई